जय हिंद एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Way to Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आपको पता है, हम AFCAT की तैयारी कर रहे हैं, AFCAT के क्वेश्चंस लगा रहे हैं और Percentage पे हम फोकस कर रहे थे अभी तक। तो Percentage के लगभग 40 क्वेश्चंस हमने कर लिए थे। आने वाले जो 10 क्वेश्चन होंगे अराउंड, तो वो मैं उसमें लगभग सारे Percentage के जितने भी टाइप बन सकते हैं, ठीक है ना, ऑलमोस्ट वो सारे टाइप करवा कर फिर आपको नए चैप्टर स्टार्ट करूंगा, like number system, average, ratio and other things, ठीक है ना। जो भी अदर चैप्टर रहेंगे वो आपको मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपके सामने? ये क्वेश्चन सिर्फ इतना सा बोल रहा है कि the population of a town is one lakh seventy six thousand four hundred if it increases at its rate of five percent per year. देखो एक पॉपुले एक टाउन है, उसकी पॉपुलेशन कितनी है? वो पॉपुलेशन है आपका one lakh seventy six thousand four hundred, ठीक है, इतनी पॉपुलेशन है। <clears throat> वो इंक्रीज कर रही है फाइव परसेंट पर ईयर से, फाइव परसेंट पर ईयर इंक्रीज कर रही है। What will what will be its population after two years? दो साल के बाद इसकी पॉपुलेशन क्या होगी? तो भैया एक साल में इंक्रीज कितना होगा बताओ मुझे। इंक्रीज होगा एक सौ पांच बटे सौ, एक साल का इंक्रीमेंट हो गया ये, यानी इक्कीस बटे बीस, और इनटू अगेन कितना हो जाएगा इक्कीस बटे बीस। दूसरे साल भी एक साल इतना हो गया, दूसरे साल भी इतना होगा, एक सौ पांच बटे सौ, इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस। अब सिंपली इसको काटो, कैंसिल आउट करो, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी चार, और चार चार से डिवाइड करोगे, चार चौको सोलह, चार चौको सोलह, four forty one into four forty one, ये भी ट्वेंटी वन का स्क्वायर है, है ना। तो अभी तो आंसर में सिर्फ एक ही डिजिट मैच कर रही है जो कि आपका ए ऑप्शन है, ठीक है ना। अदरवाइज इसका इसका स्क्वायर करना पड़ेगा आपको, ठीक है, four forty one into four forty one निकालना पड़ेगा ऐसे करके, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो सिर्फ एक ही आंसर मैच कर रहा है जो कि होगा आपका ए। क्लियर बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट डिजिट के हिसाब से मैच कर रहा है ना, वन, यहाँ पे वन है, वन इंटू वन कितना होता है, वन ही बचेगा लास्ट में, तो लास्ट डिजिट क्या होगी उसकी, वन होगी, बाकी किसी में तो भैया जीरो जीरो है, ठीक है ना। तो that will be your answer. चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सेम तरह का सवाल है कि एक टाउन की पॉपुलेशन एक लाख बासठ हजार है, वन लाख सिक्सटी टू थाउजेंड, और डिक्रीज करता है at the rate of ten percent per annum, per annum में टेन परसेंट डिक्रीज करता है, तो आफ्टर टू इयर्स पूछ रहा है, तो दो साल के बाद कितनी होगी? तो भैया एक साल डिक्रीज करने के बाद कितना हो जाएगा, नब्बे परसेंट बचेगा ये, दस परसेंट डिक्रीज हो गया बचेगा नब्बे परसेंट, और अगेन दूसरे साल में भी इसका नब्बे परसेंट बचेगा, तो नौ बटे दस या नब्बे बटे सौ लिख लो, तो इससे कैंसिल आउट, इससे ये कैंसिल आउट, ये दो बार कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइनली one sixty two into eighty one और एक जीरो बचेगा, ठीक है ना।
टू इयर्स अगो, सॉरी सवाल पूछा गया अगो पूछा है, आफ्टर टू इयर्स नहीं पूछा, टू इयर्स अगो पूछा। देखिए सवाल थोड़ा अलग सवाल है, ठीक है ना, इस तरीके से नहीं होगा ये। ये दो साल पहले का पूछा, दो साल बाद का नहीं पूछा। हमने जो निकाल रहे थे ना, ये दो साल बाद का निकाल रहे थे, तो दो साल पहले का पूछा गया आपसे। क्लियर, दो साल पहले का पूछा गया है, ना कि दो साल बाद का। तो चलिए फिर से करते हैं। हम्म, इसमें सिंपली क्या करना था, देखो दो साल पहले की पॉपुलेशन मैंने कितनी मान ली, एक्स मान ली, ये दो साल पहले की पॉपुलेशन है और ये डिक्रीज कर रही है, डिक्रीज कर रही है मतलब 90% रह जा रही है एक साल बाद, और अगेन दूसरे साल में कितनी रह जा रही है उसका अगेन 90%। This will be equal to कितना हो जाएगा ये, अब दो साल के बाद एक्टिव पॉपुलेशन कितनी हो चुकी है, इतनी हो चुकी है एक लाख बासठ हजार, तो वन सिक्स टू डबल जीरो। तो कैंसिल आउट करोगे, इससे कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, फाइनली आएगा eight into eighty one upon hundred is equal to one six two double zero. देखो काटोगे ये दो बार चला जाएगा, टू टाइम्स, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, टू जीरो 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 जीरो, तो यानी कि बीस हजार आपका कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। बीस हजार नहीं, कितना, बीस लाख, सोलह हजार नहीं था, एक जीरो और है यहाँ पे, एक जीरो और है, ठीक है ना, एक जीरो और है यहाँ पे, तो एक जीरो और लग जाएगा, यानी कि दो लाख आपकी कितनी आ जाएगी, पॉपुलेशन आ जाएगी। क्लियर, अब हो गया सवाल समझ में आ गया। फिर आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। The population of a town is eight thousand, eight thousand आपकी पॉपुलेशन है एक टाउन की। If male population increase by six percent, male की जो पॉपुलेशन है वो सिक्स परसेंट इंक्रीज हो रही है, ठीक है ना, इंक्रीज बाय सिक्स परसेंट, और फीमेल की जो पॉपुलेशन है वो कितना परसेंट इंक्रीज हो रही है, वो हो रही है ten percent increase. The new population will become eight thousand six hundred, जो टोटल पॉपुलेशन है वो एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हो जाएगी, यानी कि छह सौ लोग बढ़े total. Find the number of males initially, number of male निकालने हैं आपको इनिशियली कितने थे। तो देखिए मेल मैंने मान लिया एक्स थे, एक्स का सिक्स परसेंट प्लस फीमेल मैंने वाई मान लिया, वाई का ten percent, this will be equal to, भैया जितने लोग बढ़े इससे छह परसेंट बढ़े, इससे टेन परसेंट बढ़े, तो टोटल जितने बढ़े होंगे दोनों को ऐड कर दोगे तो किसके बराबर हो जाएगा ये, कितने लोग बढ़े हैं टोटल, टोटल छह सौ लोग बढ़े हैं, तो छह सौ के बराबर कर दो इसको इक्वल, सिक्स हंड्रेड के इक्वल कर दो, यहीं से आपका आंसर बन जाएगा। ये कितना हो जाएगा, x into six upon hundred plus y into ten upon hundred is equal to कितना हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ से देखो सिक्स एक्स प्लस यहाँ पे आ जाएगा आपका ten y is equal to ये हंड्रेड उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक दो तीन चार। अब आपको एक चीज और पता है यहाँ पे कि x प्लस वाई यानी कि मेल प्लस फीमेल बराबर है एट थाउजेंड के, कब, मतलब जब इनकी पॉपुलेशन इंक्रीज नहीं हुई थी उससे पहले इतने थे, है ना। तो यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो, y कितना हो जाएगा एट थाउजेंड माइनस एक्स, तो वैल्यू यहाँ पुट कर दो, तो six x plus ten into y की वैल्यू कितनी है, ये है एट थाउजेंड माइनस एक्स, तो eight thousand minus x is equal to sixty thousand. चलिए तो ये कितना हो गया, six x plus eighty thousand minus ten x is equal to आपका ये कितना हो गया सिक्सटी थाउजेंड। अब ये कितना हो जाएगा, देखो इसको इधर ले आओ, इसको इधर ले चलाओ, तो eighty thousand minus sixty thousand is equal to कितना हो जाएगा ये फोर एक्स। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी थाउजेंड को डिवाइड कर दोगे आप किससे, फोर से, कितना हो जाएगा फाइव जीरो जीरो जीरो, यानी कि फाइव थाउजेंड आंसर आ जाएगा। तो फाइव थाउजेंड आपका सही उत्तर है इस सवाल में, ठीक है। सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे, इसको आप ट्राई कीजिए जल्दी से जल्दी करने का, ठीक है ना। तो टोटल पॉपुलेशन एक टाउन की कितनी है, x plus y is equal to six thousand, और मेल की पॉपुलेशन जो है वो फाइव परसेंट इंक्रीज हुई है, यानी कि x into five percent plus y की कितनी इंक्रीज हुई है, ये मात्र नौ परसेंट हुई है, तो नाइन परसेंट। ये टोटल सम करके कितना आएगा, फाइव हंड्रेड के इक्वल आएगा। Find the number of male initially, मतलब एक्स की वैल्यू निकालनी इनिशियली कितनी थी, ठीक है ना। तो अब कितना हो जाएगा मुझे बताइए, अभी हो जाएगा आपका x into five upon hundred plus y into nine upon hundred is equal to five zero zero. ये जो होगा आपका five x plus nine y is equal to हो जाएगा five zero zero one zero two zero. तो ये हंड्रेड मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है ना। अगेन y की वैल्यू यहाँ से पुट कर देंगे, y is equal to six thousand minus x, तो पुट कर दो यहाँ पे, तो five x plus nine into six thousand minus x is equal to fifty thousand, ठीक है। अब आंसर निकल गया आपका, ये हो गया five x plus nine six fifty four thousand minus nine x, ये कितना हो जाएगा minus four x is equal to, इसको माइनस करोगे यहाँ पे फिफ्टी फोर थाउजेंड माइनस करोगे फिफ्टी थाउजेंड में से, तो माइनस फोर थाउजेंड आपका बच जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर से डिवाइड करोगे वन थाउजेंड, तो मतलब वन थाउजेंड जो आपका मेल थे उस टाउन में, ठीक है ना, इंक्रीमेंट से पहले। आफ्टर इंक्रीमेंट पूछेगा तो फाइव परसेंट इंक्रीज कर दो, आंसर आपका तुरंत आ जाएगा, ठीक है। चलते हैं फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। A candidate scored 25% marks in an exam and failed by 30 marks. जरा ध्यान से देखिएगा इसको, एक, एक, एक रफ डायग्राम से बनाता हूं मैं। एक बंदे को 25% मार्क्स मिले और वो 30 मार्क्स से फेल हो गया, यानी कि अगर उसको प्लस 30 मार्क्स में कर देता है यहाँ पे तो वो पासिंग मार्क्स तक आ जाता, ठीक है ना, पास हो जाता है यहाँ पे आके।
और एक और बच्चा था गॉट स्कोर्ड स्कोर्ड 50% मार्क्स होगा ये 5% नहीं है 50% है, ठीक है ना, इसको चेंज कर दीजिएगा 50%, दिस इज 50%। तो उस बंदे को 50% मार्क्स मिले, 50% मतलब कहीं पे यहाँ पे होगा 50%, and got 20 marks more than the minimum required marks. तो यानी कि अगर इस बच्चे से मैं माइनस ट्वेंटी कर दूं, माइनस ट्वेंटी कर दूं तो ये अगेन पासिंग मार्क्स पे आ जाएगा, है ना, इक्वल आ जाएगा पासिंग मार्क्स के, ठीक है ना। तो इन दोनों का इक्वलाइजर होता है, ये जो पासिंग मार्क्स होता है ना, इक्वलाइज करता है दोनों को, बराबर कर देता है दोनों को, ठीक है। तो फाइंड पास Percentage, आपको पास Percentage निकालना है यहाँ पे कितना होगा, ठीक है ना। तो करने का तरीका क्या रहेगा आपका, आ, इसमें क्या करोगे आप, सीधे सीधे मेरे पास टोटल एक्स मार्क्स थे, क्या करो एक्स मार्क्स का 25% निकालो प्लस उसमें 30 ऐड कर दो, तो ये पासिंग मार्क्स हो जाएगा। अगेन एक्स का 50% निकालो, टोटल मार्क्स है, माइनस ट्वेंटी कर दो, उसमें ये भी क्या है, इक्वलाइज हो जाएंगे, ठीक है ना, बराबर हो जाएंगे। इसको इधर ले आओ, 50 इज इक्वल टू ये हो जाएगा एक्स का 50% माइनस एक्स का 25%। चलिए आगे कर देखो फर्दर, इसको कितना हो जाएगा, एक्स का 25% इज इक्वल टू एक्स का 25% इज इक्वल टू कितना हो गया, 50 हो गया। X into twenty five upon hundred is equal to fifty, twenty five से डिवाइड करोगे टू, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 200। तो भैया ये आपका आगे मैक्सिमम मार्क्स, कितने आगे मैक्सिमम मार्क्स, ठीक है ना, मैक्सिमम मार्क्स है। तो साफ साफ पता लग रहा है यहाँ पे कि एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, दो मार्क्स। भैया एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, दो मार्क्स है। तो यानी कि किसी बंदे को अगर पास होना है तो उसको 25% मिनिमम प्लस, अ, 30, 25 मिनिमम प्लस 30, 30 मतलब कितना हो जाएगा आपका, देखो एक परसेंट है दो मार्क का, तो 30 मार्क्स कितने बराबर हो जाएगा, 15% के। तो यानी कि 25 प्लस 15%, तो पास Percentage कितना हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका 25% प्लस 15%, दिस विल इक्वल टू 40%, यानी कि 40% वो बच्चा पास होता है, ठीक है ना। क्लियर है, कोई डाउट नहीं रहा होगा इसमें, है ना। आशा करता हूं कि जल्दी से आपको समझ में आया होगा। ये सेम चीज हम यहाँ पे करेंगे, 30% मार्क्स है और फेल होता है 25 मार्क्स, मार्क्स से, और यहाँ पे 40% जब स्कोर करता है तो 25%, अ, 25 मार्क्स उसको ज्यादा मिलते हैं पासिंग मार्क्स से। तो यहाँ पे सीधे क्या करोगे, इसका गैप निकालो 40 और 30 का कितना होगा, 10% इज इक्वल टू एक्स का 10% इज इक्वल टू यहाँ पे फेल्ड बाय 25 और 25 मोर दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा 50। सेम प्रोसीजर पीछे की तरह आप यूज कर सकते हो। यहां से आपको पता लग रहा है x into ten upon hundred is equal to fifty, इससे कैंसिल आउट किया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 500। तो 500 जो है आपके वो पासिंग मार्क्स है, क्लियर। एक परसेंट की जो वैल्यू है 5 मार्क्स के बराबर है।
आपको पासिंग परसेंट निकालना है, ठीक है ना। तो थर्टी परसेंट तो उसको मिनिमम चाहिए, थर्टी परसेंट के बाद ट्वेंटी फाइव और चाहिए उसको पास होने के लिए। ट्वेंटी फाइव मतलब हो जाएगा आपका आ, कितना, फाइव परसेंट। ट्वेंटी फाइव कर दो इसको, इसमें फाइव फाइव से मल्टीप्लाई करोगे five percent equal to twenty five marks, तो यानी कि उसको अगेन फाइव परसेंट और चाहिए होंगे, तो थर्टी फाइव परसेंट जो है आपका वो पासिंग मार्क्स होगा, ठीक है। इस तरीके से इसको डील करना था आपको। और ये सवाल one of the most important questions है AFCAT के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसको जरूर टिक मार दीजिएगा, ये आ भी सकता है आपके पेपर में आराम से, ठीक है। बड़ा अच्छा सवाल आपके सामने दिख रहा होगा स्क्रीन पे। अ लार्ज वाटरमेलन, एक वाटरमेलन है भैया, ठीक है, क्या है, एक वाटरमेलन है, ठीक है, वाटरमेलन है, वो उसका वेट है ट्वेंटी के जी with ninety six, ninety six percent of its weight is water. Ninety six percent इसका क्या है, पानी है। चलिए, it is allowed to stand in sun, sun में इसको रखा जाता है, and some of the water evaporates so that only ninety five percent of its weight is water. तो हुआ क्या, इसको मैंने धूप में रख दिया, उसके बाद क्या हुआ, थोड़ा पानी उसमें वेपराइज हो गया, ठीक है ना। तो ninety five percent of its is water, यानी कि आप समझ सकते हो यहाँ पे एक परसेंट पानी उड़ गया कुल मिला के। Find the new weight of watermelon, तो नया वेट निकाले वाटरमेलन का कितना होगा। तो देखिए इसको करना कैसे होता है, नाइन्टी सिक्स परसेंट वाटर है तो यानी कि फोर परसेंट क्या होगा आपका इसमें पल्प होगा। पल्प होता है आपका ऐसा पार्ट जो कि वेपराइज नहीं होता, इवेपोरेट नहीं होता, ठीक है ना, हार्ड पार्ट जो होता है उसके अंदर वो फोर परसेंट होगा उसका पल्प। तो देखो ध्यान से, आ, पल्प को दोनों साइड इक्वल कर दो, आपका आंसर तुरंत निकल जाएगा दोनों साइड, ठीक है ना। तो ट्वेंटी के जी का फोर परसेंट जो आपका पल्प होगा बराबर होगा एक्स, सूखने के बाद मुझे पता नहीं वेट कितना, मैंने एक्स मान लिया, एक्स का नाइन्टी फाइव परसेंट तो वाटर है, यानी कि फाइव परसेंट क्या हो जाएगा आपका, फाइव परसेंट बचेगा सिर्फ आपका यहाँ पे पल्प। यहाँ पे फाइव परसेंट पल्प बचा है, इस वाले में फाइव परसेंट पल्प बचेगा, पहले वाले में फोर परसेंट था, तो इक्वल कर दो दोनों को, तो आ गया आंसर आपका twenty into four upon hundred is equal to x into five upon hundred. इसको कैंसिल आउट करोगे, फाइव से काटोगे आप फोर टाइम्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्सटीन के जी। तो सिक्सटीन के जी will be your right answer, यानी कि सन में यानी कि धूप में सूखने के बाद वाटरमेलन का वेट है सिर्फ सिक्सटीन के जी रह जाता है। I hope it is clear to you, है ना। एक दो बार वीडियो घुमा घुमा के देख लेना, रिवर्स करके समझ में आ जाएगा। चलिए, ये अच्छा क्वेश्चन है। Fresh fruit contain sixty eight percent water. एक कोई फ्रेश फ्रूट था, उसमें सिक्सटी एट परसेंट वाटर है, यानी कि अगर मैं पूछूँ उस फ्रूट में पल्प कितना है, पल्प वाला पार्ट, तो आप कहोगे सर वो थर्टी टू परसेंट है पल्प।
And dry fruit contain twenty percent water. ये फ्रेश फ्रूट है और एक ड्राई फ्रूट होगा। ड्राई फ्रूट में क्या होगा, ड्राई फ्रूट में वो कह रहा है भैया कि ट्वेंटी परसेंट ही वाटर बचेगा, है ना। ड्राई फ्रूट जो होते हैं ना ट्वेंटी परसेंट वाटर, उसको सुखा करके पानी निकाल करके ड्राई फ्रूट बनाए जाते हैं, ठीक है ना। तो एट्टी परसेंट इसमें बच जाएगा पल्प, एट्टी परसेंट हो जाएगा आपका इसमें पल्प। तो अब आपसे पूछा गया है 200 केजी से आप कितना ड्राई फ्रूट बना सकते हो, ठीक है ना। How much dry fruit can be obtained from 200 KG fresh fruits. तो वही चीज करनी है, 200 केजी का 32% पल्प निकाल लो, 200 केजी का 32% पल्प निकालो, बराबर कर दो एक्स। जब सूख जाएगा तो उसका वेट एक्स हो जाएगा, मैं मान रहा हूँ कि 80% पल्प के बराबर। जब ड्राई फ्रूट बन जाएगा तो उसका वेट मैंने एक्स मान लिया, उसके 80% पल्प के इक्वलाइज कर दो दोनों को। अब यहाँ से आपका काम पूरा बन गया। बस इसको सॉल्व करना है, 0 से 0 कैंसिल आउट, 8 से डिवाइड करोगे 8 4 जा 32, यानी कि एक्स बराबर कितना हो गया 80 केजी। तो देखिए ध्यान से, 200 केजी फ्रेश, फ्रेश फ्रूट था, उससे सिर्फ 80 केजी आपका ड्राई फ्रूट्स बने। फॉर एग्जाम्पल 200 केजी आपका ग्रेप्स था, उससे तुम्हारा लगभग लगभग 80 केजी आपका क्या बन गया, 80 केजी क्या बन गया आपका किशमिश बन गया, ठीक है ना, क्लियर। तो इस तरीके से इस सवाल को आप कर सकते थे, ठीक है ना, अच्छा क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन ये देखिए अपनी स्क्रीन पे आप लोग परसेंटेज का, परसेंटेज लगभग खत्म कर देंगे फिर हम, है ना, कि एक न्यूमरेटर है, numerator, numerator of the fraction. देखो फ्रैक्शन क्या होता है, x upon y, fraction is basically x upon y, fraction है ये। अब इसमें क्या हो रहा है, numerator of fraction is increase by 15%, इसको मैंने 15% से इंक्रीज किया, यानी कि 115/100। एंड डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या होता है, ये आपका, आपका अंश होता है या आपका हर होता है, जो डिनोमिनेटर होता है नीचे वाली वैल्यू, उसको डिक्रीज किया 8% से, 8% ने डिक्रीज कर दिया, ठीक है, यानी कि 92 upon hundred. The value of new fraction becomes 15 upon sixteen, sixteen. तो ये ऐसा करने के बाद नया जो फ्रैक्शन बनेगा वो 15 अपॉन 16 हो जाता है। तो आपको बताना है कि पुराना जो हमारा रेशियो था वो क्या था। कुल मिला के इसको सॉल्व करना है यहाँ पे, इससे इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, एक्स अपॉन वाई इंटू एक सौ पंद्रह बटे नाइन्टी टू है इज इक्वल टू पंद्रह बटे सिक्सटीन। अगेन इसको सॉल्व करेंगे तो ये I think, uh, x upon y बराबर हो जाएगा fifteen into ninety two upon one hundred fifteen into sixteen. अब आप, uh, इसको डिवाइड करोगे 4 से, 4 टू जा एट, थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, तेईस से पाँच बार में कट जाएगा ये, तेईस पंजा एक सौ पंद्रह होता है, पाँच से काट गो इसको, पाँच तीन पंद्रह, तो आंसर आ जाएगा आपका x upon y is equal to three upon four, ठीक है। तो three upon four is the right answer over here, three upon four answer आ गया। तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। लगभग दस क्वेश्चन हमने किए और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे सारे, ठीक है, सारे बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे। और अब जल्दी मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, और जिसमें मैं डिस्कस करूँगा आपका, आ, देखते हैं नेक्स्ट सेशन क्या लेके आ जाए। आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कौन सा सेक्शन आपको पढ़ना है या पढ़ाना है, कौन सा आपको लगता है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से। आ, मुझे तो पता है कौन कौन सा जरूरी है, जैसे टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस जरूरी है अभी, उसके बाद टाइम एंड वर्क जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है AFCAT के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। बट आपको कौन सा पढ़ना है किसमें वीक वो भी मुझे बता दीजिएगा एक बार कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। अभी Percentage मैंने इतना काफी कुछ कर लिया, अब Percentage कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपका सिंप्लीफिकेशन में आते हैं, तो वो मैं सिंप्लीफिकेशन में डिस्कस करूंगा, बेसिक कैलकुलेशन में जो होते हैं ना, उसमें जो क्वेश्चन है वो मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है, उस, उस पार्ट में, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, आ, तब तक के लिए गुड नाइट, जय हिंद।